दोस्तों, इस भागती दुनिया में हमें अगर सफल होना है तो सफलता के लिए हमें कुछ अच्छी सीखें चाहिए होती है, चाहे किसी भी फील्ड में हम जाना चाहें, सर्विस करना चाहे, जॉब करना चाहे, व्यापार करना चाहे, खेती करना चाहे, हमें एक ऐसे मार्गदर्शक की ज़रूरत होती है जो हमें अच्छी सीख दे सके और हमारा मार्गदर्शन कर सके कि हम किसी भी चीज़ में अपने फील्ड में सफल हो सके। और जब आज इतना कंपटीशन बढ़ गया है, ऐसे कंपटीशन के दौर में मार्गदर्शक मिलना क्या आसान बात है? बिल्कुल ही नहीं, क्योंकि हर किसी को मार्गदर्शक चाहिए और आपका मार्गदर्शन कोई नहीं कर सकता। अगर जो करता भी है तो ऐसे उलूल जुलूल की बातें हैं जिससे आपके फ़ायदे कम नुकसान ज़्यादा होते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अगर आपको अच्छी सीख चाहिए, अच्छा मार्गदर्शन चाहिए तो वो कौन दे सकता है दोस्तों, और वो एक ही इंसान है और वो है हारा हुआ इंसान। अगर हारा हुआ इंसान कोई आपके आसपास मिलता हो तो आप इससे सीख लीजिए। लेकिन समझिए सबसे पहले कि हारे हुए इंसान भी दो तरह के होते हैं, एक मन से हारे हुए होते हैं, एक परिस्थितियों से हारे हुए होते हैं। तो जो मन से हारा हुआ इंसान है वो आपके फ़ायदे नहीं करा सकता, वो हमेशा आपको नुकसान ही देगा। लेकिन जो परिस्थितियों से हारा हुआ इंसान है वो आपके बहुत काम का है, क्योंकि एक कहावत होती है ना कि लाख टके की बात। तो जो परिस्थितियों से हारा हुआ इंसान है ना, जब आप उससे आइडिया लेंगे, उससे सीख लेंगे, तो आपके सारे काम लगभग 80% से 90% तक आपके बन जाएंगे। इसमें कोई दो राय नहीं है। 100% नहीं दोस्तों, ये 1000% की गारंटी के साथ मैं कह रहा हूँ, क्योंकि हारा हुआ इंसान आपको एक एक चीज़ पॉइंट टू पॉइंट बताता है। जैसे कि अगर मैं कहूँ कि किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट में एक टीचर आपको पढ़ा रहा है, आपको पढ़ा करके, या बहुत सारे बच्चे उसमें पढ़ रहे हैं, सारे बच्चों को पढ़ा के उसमें बहुत सारे बच्चे ऐसे जो अपने लक्ष्य को पा लेते हैं। लेकिन सोचिए कि वो टीचर जो आपको पढ़ा के इतना काबिल बना देता है कि आप लक्ष्य को पा लेते हैं, लेकिन वो खुद उस लक्ष्य को नहीं पाया हुआ है। क्यों? क्योंकि वो परिस्थितियों से हार गया, लेकिन वो अपने मन से नहीं हारा था, वो समय से लड़ रहा है। और समय से लड़ते लड़ते एक दिन ऐसा भी उसका समय आएगा कि जो परिस्थितियाँ उसके सामने मुंह फाड़ के खड़ी थी, वो परिस्थितियाँ बदल जाएंगी। कल जिस नौकरी के लिए वो तरस रहा था, आज उससे कहीं ज़्यादा नाम, पैसा, फेम सब कुछ उसके पास है। लेकिन क्यों? क्योंकि वो परिस्थितियों से हार चुका था, लेकिन वो समय से नहीं हारा। और मैं आपको एक और एग्जाम्पल दे रहा हूँ, बहुत फेमस इंसान खान सर। आप देखिए, बहुत सारे चीज़ की उनके इंस्टीट्यूट में पढ़ाई होती है, कोचिंग करवाते हैं, आपको पढ़ाते हैं, और खुद देखिए I S P C S जैसे पोस्टों पे भी उनके यहाँ पढ़ने वाले बच्चे जाते हैं, लेकिन वो खुद आई ए एस बने नहीं। क्यों? क्योंकि उनकी परिस्थितियाँ ऐसी रही होंगी कि मजबूर होकर के उन्हें किसी कोचिंग का सहारा लेना पड़ा या खुद कोचिंग खोलना पड़ा कुछ लोगों के साथ मिल करके। और ऐसा उन्होंने क्यों किया? क्योंकि परिस्थितियाँ थी, वो भी किसी अच्छे पद पे जा सकते थे, ज्ञान उनका कम नहीं था, लेकिन परिस्थितियाँ परिस्थितियाँ क्या होती? जैसे अगर मान लीजिए किसी मध्यम वर्गीय परिवार में आप हैं, आपके पिता इकलौते कमाने वाले हैं, या तो वो गुजर गए, फिर घर कौन चलाएगा, फिर आप चलाएंगे, और आप अभी तो पढ़ रहे हो, और पढ़ने के लिए फिर क्या करोगे आप? आप कोई ना कोई काम करोगे, खेती करोगे, किसी के दुकान पर रहोगे, या कुछ भी जो आप कर सकते हो अपने परिवार को चलाने के लिए आप करोगे। लेकिन आप परिस्थिति से हार गए, लेकिन समय से नहीं हार रहे हो, आप समय के साथ जूझ रहे हो, जो भी आप काम कर रहे हो उसमें बेस्ट देने की कोशिश कर रहे हो ताकि आपकी तरक्की हो सके। अगर आप ऐसे इंसान से जाके सीख लेते हैं तो वो आपको बेहतरीन सीख देगा। दूसरा एग्जाम्पल एक और देते हैं हम आपको कि अगर आप, जैसे हम प्रेम की बात करें तो लोग बहुत गौर से सुनते हैं। अगर हम कहें कि कोई एक लड़का अपने लाइफ में चार बार, पाँच बार, छः बार किसी लड़की को प्रपोजल देता है, अलग-अलग लड़कियों को, और हर बार रिजेक्ट हो जाता है, लेकिन उम्र की एक सीमा होती है और घर वालों के धैर्य की भी एक सीमा होती है। घर वालों को है कि बेटा अगर शादी की उम्र का हो चुका है तो शादी उसकी हो जानी चाहिए, और बेटा क्या सोचता है कि उसकी जो शादी हो लव मैरिज हो, और घर वाले सोचते हैं कि कोई भी हो लेकिन हो जाए। लेकिन अब जब उसका प्रपोजल बार बार रिजेक्ट हो जा रहा है तो ऐसी परिस्थिति में घर वाले क्या करेंगे, इंतज़ार करेंगे? बिल्कुल नहीं, क्योंकि घर वालों को होता है कि जब एक समय आ जाए तो उस पर सारे काम हो जाने चाहिए, और उस इंसान को पत्नी मिल जाती है, लेकिन किसे? अरेंज मैरिज से, लव से नहीं। तो इसका मतलब थोड़ी था कि वो लव से हार गया, क्योंकि जब जब उसका प्रपोजल रिजेक्ट हो रहा था तब तक वो सीख रहा था। अब वो इस परिस्थिति में आ चुका था कि अगर अगली किसी लड़की को प्रपोज करता तो वो उसका प्रपोजल पक्का एक्सेप्ट कर लेती, क्योंकि क्या कमी उसके प्रपोजल में थी, क्या कमी उसमें थी, क्या उसके कपड़े पहनने के स्टाइल में कमी थी या उसके बात करने के स्टाइल में कमी थी। जिस चीज़ की कमी थी वो बार-बार प्रपोजल रिजेक्ट होने के बाद उसने अपने में सुधार लिया था, लेकिन घर वालों का धैर्य टूट गया और फिर उसकी शादी हो गई। हुई क्या? Arrange marriage. तो अगर आप किसी से प्रेम करना चाहते हैं तो आप ऐसे इंसान से जाके आप सीख लीजिए, देखिए वो जो सीख देगा ना, एक ही बार में आपका प्रपोजल एक्सेप्ट हो जाएगा। दोस्तों, आपने देखा होगा कि जब कोई हारा हुआ इंसान परिस्थितियों से समझौता कर लेता है, लेकिन आप देखेंगे कि उसके बच्चे बहुत जल्दी सफलता हासिल कर देते हैं और बहुत अच्छी कर लेते हैं, क्योंकि वो जो सीख उसे मिला था, जो ज्ञान उसे मिला हुआ है अपनी परिस्थितियों से हारने की वजह से, वो उन सारे ज्ञान का इस्तेमाल अपने बच्चों पे बचपन से करता है और उन्हें इस तरह से ट्रेंड करता है कि आगे चल के बहुत जल्दी वो सफल हो जाते हैं। तो दोस्तों, ऐसे ही अगर आप सीख चाहते हैं, ज़िंदगी में तरक्की करना चाहते हैं, कुछ अच्छा करना चाहते हैं, तो आप सिर्फ हारे हुए इंसान से सीख लीजिए जो परिस्थितियों से हारा हुआ हो, जो मन से ना हारा हुआ हो। क्योंकि कामयाबी दोस्तों दो तरह की होती है, एक जुगाड़ की कामयाबी होती है और एक मेहनत की कामयाबी होती है। आज के दौर में सिर्फ जुगाड़ की कामयाबी चल रही है, लेकिन जुगाड़ की जो कामयाबी होती है वो बहुत लंबे दौर तक नहीं होती है, लेकिन जो मेहनत की कामयाबी होती है ना, वो बहुत लंबे दौर तक होती है। तो आप मेहनत की कामयाबी का रास्ता चुनिए और किसी ऐसे ही मार्गदर्शक का आप सीख लीजिए, ज्ञान लीजिए कि जो अपने काम में निपुण रहा हो लेकिन परिस्थितियों की वजह से हार गया हो। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। बस एक ही चीज़ हमारा कहना है कि अगर आप तरक्की करना चाहते हैं या जिस भी फील्ड में जो भी कुछ करना चाहते हैं तो आप किसी हारे हुए इंसान से सीख लीजिए और फिर अपने काम को अच्छे से और धैर्य से और एकाग्र होकर कीजिए, देखिए सफलता आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए। हम यूनिक से यूनिक वीडियो ऐसे ही टॉपिक पे लाएंगे, साथ ही हम आपको ट्रैवलिंग का भी, आ, वीडियो देते हैं हमारे इस चैनल पे, तो हमारे साथ बने रहिए। पूरा कॉम्बाइंड हमारा एक कॉम्बो पैक होगा इस चैनल पे। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।